आपको नहीं पता how to prepare for a technical interview? तो चलो स्टार्ट करते हैं फिर। The important step is to review the job description, so you should know what to study and what to not. Her company के लिए आपको अलग-अलग चीज़ें स्टडी करनी होगी। वो चाहे डेटा स्ट्रक्चर हो सकता है, वो चाहे कोई कोडिंग लैंग्वेज हो सकती है, वो कोई थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट हो सकता है, वो ओएस हो सकता है, वो डीबीएमएस के कॉन्सेप्ट हो सकते हैं। तो इस तरीके से आपको अलग-अलग कंपनी अलग-अलग चीज़ें पूछ रही होगी। तो यहाँ पे हमें ये तो पता चल गया कि हर कंपनी के लिए हमें अलग-अलग चीज़ें पढ़ना होगा, बट किस तरीके से पढ़ना होगा और क्या-क्या चीज़ें पढ़ना होगा और आप कहाँ से पढ़ सकते हो और कैसे पढ़ सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं फिर। जब भी हम technical interview के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो वहाँ पे आपकी रिज्यूम की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि रिज्यूम is your identity. वो आपका कैरेक्टर बताता है, वो आपकी कौन-कौन सी स्किल्स है वो बताता है। तो आप जो भी चीज़ें रिज्यूम में लिख रहे हो, होप आपको वो सब आना चाहिए। ऐसा चीज़ें आप कॉलेज में देख के नहीं लिख देना जो आपको आती नहीं हो। वो चाहे एक कोडिंग लैंग्वेज हो सकती है, वो कोई टूल हो सकता है, वो कोई डेटा स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट हो सकता है, वो कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, बट जो भी आप चीज़ें लिख रहे हो होप आपको आती हो, क्योंकि इंटरव्यूअर जो आपका लेने बैठा है वहाँ पे interview, वो सालों से interview ले रहा है, आप उसको बेवकूफ़ नहीं बना पाओगे। That you should know. अब जब भी हम interview देने के लिए जाते हो तो सबसे पहले लैंग्वेज पूछी जाती है आपसे कि आपको कौन सी लैंग्वेज आती है। तो लैंग्वेज की प्रिपरेशन आप जीएफजी से या अदर बहुत सारी साइट्स आपको पता ही होगी, अगर आप गूगल पे सर्च करते हो तो आपको बहुत सारी साइट्स वहां पे मिल जाएगी और वहां से interview की प्रिपरेशन कर सकते हो कि टॉपिक्स क्या है ये लैंग्वेज के। इस तरीके से आप ट्राई कर सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो अपनी प्रिपरेशन। और मैं तो ये सजेस्ट करूंगा कि आप ब्लॉग पढ़ो। ब्लॉग पे जो हमारे डेवलपर्स होते हैं वो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें लिखते हैं, आप वहाँ से टॉपिक वाइज पढ़ सकते हो। जैसे मैं एक जावा की बात करूँ तो जावा में होता है मल्टी थ्रेडिंग का कॉन्सेप्ट। तो मल्टी थ्रेडिंग जो होती है वो आप ब्लॉग से पढ़ सकते हो। आप लिखो कि मीडियम मल्टी थ्रेडिंग, तो आपको एक ब्लॉग मिल रहा होगा जो डेवलपर ने लिखा होगा, वो बता रहा होगा कि कैसे मल्टी थ्रेडिंग वर्क करती है in a detail view, in a production environment, इन्हें सब। जैसे जो कंपनी के अंदर एक होता है, कंपनी के डिटेल में आपको पता होना चाहिए कि मल्टी थ्रेडिंग किस तरीके से काम करती है, वो सब चीज़ें आपको एक ब्लॉग के अंदर बहुत अच्छे से कस्टमाइज वे में मिल जाएगी। तो आप, मैं वेबसाइट से ज़्यादा प्रीफर करूंगा कि आप ब्लॉग पे जाओ और ब्लॉग पढ़ो। होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। और जो भी लैंग्वेज आप interview में प्रेजेंट करने वाले हो, आपको उसका थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, उसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन पता होना चाहिए, उसकी पूरी मेथड्स पता होना चाहिए कि भाई शॉर्टिंग की मेथड्स क्या है, सर्चिंग की मेथड्स क्या है, इसके अंदर कौन-कौन से इनबिल्ट फंक्शंस है, कौन-कौन से डायरेक्टिव है, कौन कौन सी लाइब्रेरीज है, हर चीज़ के बारे में आपके लैंग्वेज के बारे में पता होना चाहिए। क्योंकि ऐसा जरूर हो सकता है कि वहाँ पे interview आपको बोल दे कि यार मुझे ये चीज़ लिख के बताओ, तो आपको लिखने की प्रैक्टिस करके जाना है technical interview से पहले। अब हम कोर सब्जेक्ट की बात करें तो कोर सब्जेक्ट की प्रिपरेशन आप बहुत सारी वेबसाइट से कर सकते हो, जिसमें से एक है जीएफजी, और भी अदर वेबसाइट से जहां से आप प्रिपरेशन कर सकते हो। मैंने जीएफजी से प्रिपरेशन करी थी क्योंकि उस समय ज़्यादा वेबसाइट्स अवेलेबल नहीं होती थी, बट आज के टाइम में बहुत सारी वेबसाइट्स अवेलेबल है, तो आप और भी जहाँ से आपको अच्छा लग रहा है, जहाँ से आपको बेहतर तरीके से समझ में आ रहा है, स्टैंडर्ड अच्छा समझ में आ रहा है, वहाँ से आप प्रिपरेशन कर सकते हो। ऐसा कुछ उसमें रूल नहीं है। और अब हम बात करेंगे प्रोजेक्ट्स की, जो कि बहुत एक इंपॉर्टेंट पार्ट और रोल प्ले करते हैं आपके technical interview में। क्योंकि जब भी आप interview के अंदर जाते हो वो आपसे प्रोजेक्ट के बारे में पूछते हैं कि आपने क्या बनाया है, और उसी से डिसाइड होता है कि आपका लेवल क्या है, कि भाई आपने कोई फुद्दू सा प्रोजेक्ट बना के रखा है जिसका बहुत ही सिंपल सा इंप्लीमेंटेशन है, तो इंटरव्यूअर जो इतने साल से काम कर रहा है उसको पता है कि ये प्रोजेक्ट का लेवल क्या है और ये प्रोजेक्ट का लेवल क्या है। उसके हिसाब से वो आपको जज करेगा कि आपको आता कितना है। अगर आप ऐसा कुछ नॉर्मल सा प्रोजेक्ट बताते हो कि मुझे ये आता है वो आता है, तो उसको पता है कि ये दो दिन का प्रोजेक्ट है। बट आप कुछ ऐसा बताते हो उसमें बहुत सारे आप कॉन्सेप्ट लगा देते हो, बहुत सारे डिज़ाइन पैटर्न लगा देते हो, बहुत सारे आर्किटेक्चर यूज़ कर लेते हो। इस तरीके से आप, आप जब रिप्रेजेंट करते हो कोई प्रोजेक्ट को, तो सामने वाले को लगता है कि यार इसने पूरे स्टैंडर्ड कंपनी के फॉलो किए हैं और ये बेस्ट कैंडिडेट है हमारे लिए, इसको सब कुछ पता है कि डिज़ाइन पैटर्न क्या होता है, इसको माइक्रो सर्विस के बारे में नॉलेज है, इसको सब चीज़ों के बारे में नॉलेज है, तो ये व्यक्ति हमारी कंपनी के लिए फिट बैठ रहा है और इसको लेना चाहिए। तो प्रोजेक्ट से बहुत ज़्यादा इंटरव्यूअर डिपेंड करता है कि आपका लेवल क्या है और आपको सेलेक्ट होना है या नहीं होना है। तो प्रोजेक्ट की तैयारी के लिए तो भाई आप ऐसा कुछ नहीं है, आप आराम से ब्लॉग पे देख सकते हो कि कौन-कौन से प्रोजेक्ट होते हैं, किस तरीके से प्रोजेक्ट बनाए जाते हैं। आप धीरे-धीरे अपनी कोडिंग लैंग्वेज को अच्छी करके प्रोजेक्ट बना सकते हो और ग्रुप में साथ में बनाओ। ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि आपको प्लेसमेंट वाले बोले कि भाई अकेले ही बनाना है, या इंटरव्यूअर भी ऐसा नहीं बोलेगा कि अकेले ही बनाना है, क्योंकि कंपनी में भी साथ में बना रहे होते हैं सब। तो ऐसा कुछ नहीं है, आप साथ में बनाओ, तीन चार महीने आराम से बैठो, आराम से सोचो, आराम से और बनाओ। और बनाने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप भूलना मत, प्रेजेंट कैसे करना है, जो कि बहुत शानदार स्टेप है। अगर आप शार्क टैंक देखते हो तो वहाँ पे किस तरीके से प्रेजेंटेशन होती है आपने देखा होगा, वो कितनी प्रैक्टिस करके आते हैं वहाँ पे। तो उसी तरीके से आपको भी प्रैक्टिस करके जाना है अपने प्रोजेक्ट की कि पिच कैसे मारना है मुझे प्रोजेक्ट की इंटरव्यूअर के सामने। तो होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। और अभी तक अगर आपको Skill-Lync के बारे में नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, Skill-Lync is India largest engineering e-learning platform. You can join if you are a college student, early professional graduate और job seeker. Skill-Lync provide PG programs across engineering domains such as computer science, electrical, mechanical, civil, etc.
World class curriculum design by industry expert with live technical support. So they will provide 15% discount on all the courses for our viewers. So check it out, link in the description. और यहां अभी खत्म नहीं हुआ, आपको career guidance session भी मिलने वाले हैं जो कि बिल्कुल फ्री होने वाले हैं, तो चेक it out. और अब हम बात करते हैं, हमने भाई प्रोजेक्ट पढ़ लिए, ठीक है, लैंग्वेज रिवाइज कर ली, हमने सब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट पढ़ लिए, तीनों चीज़ें हमारी कंप्लीट हो गई, तो हाफ तो interview हम क्रैक कर चुके हो। अब बात आती है और क्या-क्या स्टेप्स है। तो यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है कि हर कॉलेज वालों को या हर कॉलेज के बच्चों को ये पता होता है कि हमारे कॉलेज में कौन-कौन सी कंपनी आती है या कौन-कौन सी कंपनी हर साल आने वाली होती है। और होता ही है कि हमें पता होता है कि ये रेगुलर ये कंपनी आती है, हमारी साल बाय साल आ रही है तो ये आएगी। तो आपका टारगेट फिक्स होना चाहिए कि कौन सी कंपनी में मुझे क्रैक करना है या कौन सी कंपनी मेरी टारगेट है। और वहां पर काम आता है interview experience. आप वेबसाइट पे जाओ, जीएफजी पे जाओ, लीट कोड पे जाओ, कोई भी वेबसाइट पे जाओ, वहां देखो आप interview experience कि भाई वॉलमार्ट का interview experience क्या है, कैपजेमिनी का interview experience क्या है, और ग्लासडोर भी एक वेबसाइट है। तो ये तीन वेबसाइट है जिसपे आप जाके interview experience पढ़ सकते हो और वहां से आप क्वेश्चन निकालो कि इनका पैटर्न क्या है, कि भाई ये डीएस ज्यादा पूछती है, डीएस में कौन सा ज्यादा टॉपिक पूछती है, या अमेजॉन है तो डीपी ज्यादा पूछती है, कौन कौन सी कंपनी क्या क्या पूछती है, सब्जेक्ट में ज्यादा जाती है, प्रोजेक्ट में ज्यादा जाती है, और कितने राउंड होते हैं, मैनेजर राउंड होता है, चार राउंड होते हैं, पांच राउंड होते हैं। जो भी आपके यहाँ कंपनी आती है उसकी आप प्रॉपर डिटेल निकालो, कंपनी के बारे में स्टडी करो, कंपनी का विजन के बारे में स्टडी करो, फिर आप interview में जाओ। तो जब आप interview में जाओगे ना, आपकी आंखों में दिखेगा कि भाई आपको वो कंपनी के बारे में पता है और आपका कॉन्फिडेंस अलग से दिखता है। और ये मैंने खुद पे ट्राई किया है। जब भी आप कंपनी के बारे में पूरा पढ़ के जाते हो कि कंपनी कैसे काम करती है, कंपनी में कैसे interview होते हैं, कंपनी के अंदर टेक स्टैक क्या है, और अब जब आप वहां पे सामने जाके रिप्रेजेंट करते हो तो वो रिप्रेजेंटेशन का तरीका बिल्कुल बदल जाता है, मतलब बहुत डिफरेंट हो जाता है एज कंपेयर टू आप कुछ पढ़ के नहीं जा रहे हो जब। और अभी खत्म नहीं हुआ, अभी आपका एक और स्टेप बचा है जो आपको अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ करना है, वो है Mock interview. आपको Mock interview की प्रैक्टिस करना है, वो चाहे डीएस राउंड की प्रैक्टिस हो या technical interview की प्रैक्टिस हो या थ्योरी बेस्ड या कोर कॉन्सेप्ट की प्रैक्टिस हो, ये सब चीज़ें आपको एक Mock interview रेडी करना है। Mock interview बार बार देते रहना है। आप अपना फ्रेंड का interview ले सकते हो, आप अपना खुद का interview दे सकते हो। तो इस तरीके से आप दोनों मिलके interview दोगे लोगे तो इस तरीके से आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होती जाएगी। चाहे तो आप ऐसा कर सकते हो, आपके कोई सीनियर है कॉलेज के, वो अभी कंपनी के अंदर है, उनसे interview लो, तो वो आपके और डिटेल में क्वेश्चन क्लियर करवा देंगे और ये भी आपको पता चलेगा वहाँ पे कि मेरा लेवल क्या है, कि भाई एक इंडस्ट्री एक्सपर्ट मुझसे पूछ रहा है तो मुझे वहीं पे एग्जैक्ट पता चल रहा है कि मेरा लेवल क्या है और मुझे अभी कितनी प्रिपरेशन की ज़रूरत है। वहाँ से आपको टिप्स भी मिल सकती है, एडवाइस भी मिल सकती है। तो इस तरीके से आप प्रिपरेशन करो और Mock Interview बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वो आपकी जो वो होती है ना घबराहट, जब मैं पहली बार interview दे रहा था तो मुझे बहुत दिक्कत हुई कि भाई मैं कैसे दूंगा, क्या करूंगा, क्या बोलूंगा, सब लोगों को होती है। वो आपकी थोड़ी थोड़ी वहां पे हट जाएगी जब आप Mock Interview दोगे, वो थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप बेहतर परफॉर्म करोगे जब ओरिजिनल interview आपका आ रहा होगा, ठीक है। Now we will discuss about the tips that helps you to crack any kind of interview. जब भी आप सबसे पहले यार interview देने जाते हो तो ये बात ध्यान में रखना है कि जब भी आप रूम में घुस रहे हो सबसे पहले वो पर्सन को आप हेलो करो, फिर वो आपसे हो सकता है इंट्रो पूछे, तो इंट्रो आपको पहले से प्रिपेयर करके जाना है, अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है, क्योंकि interview में इंट्रो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, ऐसा मैं मानता हूँ। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने interview में कुछ वर्ड्स बोले, आपने ऐसा बोला I am good in data structure, तो वो हो सकता है कि वो भाई डेटा स्ट्रक्चर की तरफ मूव हो जाए interview. और ऐसा भी हो सकता है कि आपने ऐसा रिप्रेजेंट किया, I know micro services, I implemented in my project, तो ये भी हो सकता है कि वो माइक्रो सर्विस आर्किटेक्चर आपके प्रोजेक्ट की तरफ interview चले जाए। तो जो आपका वो होने वाला है Introduction, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा कि आपको किस डायरेक्शन में interview को मोड़ना है। और ऐसा बहुत बार होता है कि interview सही में उस डायरेक्शन में चले जाता है और आपका वो स्ट्रांग पॉइंट होता है, तो वहाँ पे आपकी पॉसिबिलिटी 110% हो जाएगी क्रैक करने की interview को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है जो मैं मानता हूँ और वो आपको करना ही चाहिए कि आप अच्छे से इंट्रो प्रिपेयर करो, उसमें बहुत सारी चीज़ें मत लिखो, बट ऐसी चीज़ें लिखो जो आपको पता हो, तो interview अगर वो पूछ ले आपसे तो आपका फ़ायदा हो जाए वहाँ पे। और चलो मान लेते हैं कि आपको एक डीएस का क्वेश्चन इंटरव्यूअर दे रहा है सॉल्व करने के लिए, तो आपको किस तरीके से सॉल्व करना है। जब भी आपके पास क्वेश्चन आए आपको शांति से एक मिनट दो मिनट आराम से बैठ के सोचना है कि इसको मैं कैसे सॉल्व करूंगा। उसके बाद आपको उसकी अप्रोच बचाना है। तो अप्रोच बताने के टाइम वहां पे सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट रोल होता है, जब आप सोच भी रहे हो एक मिनट दो मिनट, तो ऐसा नहीं करना है कि बंद होके शांति से बैठ के बस सोच रहे हो। तो क्या होता है उसमें कि सामने वाले से इंटरेक्शन नहीं हो पाता है, तो उसको लगता है कि पता नहीं इसको आता है कि नहीं, कि आप आ रहा है कि नहीं, इस तरीके से सिचुएशन होती है। तो क्या करो, आप बोलते रहो कि यार मैं ऐसा सोच रहा हूँ, थोड़ी सी नॉर्मल वॉइस में, ऐसा ज़्यादा तेज नहीं, थोड़ी सी नॉर्मल वॉइस में ऐसा बोलते रहो कि मैं ऐसा सोच रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, तो उसको ऐसा लगे कि हाँ ये सच में सोच रहा है, ठीक है।
उसके बाद जब आप इंटरव्यूअर को अप्रोच समझाने जाओ तो थिंक लाउड, अच्छे से समझाओ, बेहतर तरीके से समझाओ। और बीच में कुछ भी आप सोच रहे हो कि यार इसको कैसे सॉल्व करना है, तो इंग्लिश में बोलते जाओ, हाँ how can we do this, oh I think it will be the fine. उसको लगना चाहिए कि उससे बात नहीं हो रही है, बट आप माइंड में जो सोच रहे हो वो बोल रहे हो, तो क्या इंटरेक्शन अच्छा होता है उससे, तो सामने वाले को लगता है कि हाँ इसने सोच के किया है, इतना इस तरीके से सोच रहा है, तो बेहतर तरीके से सामने वाला इंटरव्यूअर आपको समझ पाता है। वहीं आप अगर बंद कर देते हो सोचना तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, उसको लगेगा कि यार इसको आता नहीं है, या तो इसको क्वेश्चन पहले से पता है इसलिए इसने डायरेक्ट मुझे सॉल्यूशन बता दिया। दोनों ही चीज़ें में रॉन्ग हो जाती है चीज़ें, इसलिए मैं बताऊंगा कि आपको इस तरीके से बोलना है और think loud, always think loud. Not the least but one important point कि भाई कॉन्फिडेंस कैसे लाए interview के लिए। तो भाई जब मैं गया था ना interview देने, तो सच में कॉन्फिडेंस नहीं था बिल्कुल, और बहुत लोगों के इसमें नहीं होगा, क्योंकि यार फर्स्ट टाइम सभी नर्वस होते हैं कि यार मैं कैसे दूंगा, क्या करूंगा, किस तरीके से करूंगा। तो भाई कॉन्फिडेंस बिल्ड करने का ऐसा कोई तरीका नहीं है, तरीका बस यही है कि प्रैक्टिस करो, Mock interview दो। जब आप Mock interview दोगे तो कॉन्फिडेंस अपने आप आएगा। और साथ ही साथ में आजकल तो बहुत सारी वेबसाइट्स भी ऐसी आ गई है जहाँ पे दो लोग मिलके Mock interview एक दूसरे का दे सकते हो या ले सकते हो। अगर आपके पास अपने फ्रेंड्स नहीं है, अपने लोग नहीं है जो interview लेना चाह रहे हो, तो आप रैंडमली वेबसाइट्स पे भी जाके दे सकते हो। तो होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, आपको समझ में आया होगा कि technical interview में क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें होती है, आपको टिप्स समझ में आई होगी कि कहाँ-कहाँ से पढ़ना है और किस तरीके से पढ़ना है और कैसे-कैसे आपको फ्लो में क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, कंपनी के बारे में पढ़ना ज़रूरी है, कंपनी के पर्सपेक्टिव के बारे में पढ़ना ज़रूरी है, कंपनी पूछती क्या है उसके बारे में पढ़ना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी कि कैसे मुझे पढ़ना है, कैसे मैं चीज़ें करने वाला हूँ। मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने की कोशिश करी है इस वीडियो में, तो होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। और Skill-Lync की 15% की डिस्काउंट की लिंक आपको कमेंट में मिल जाएगी, देख लो, डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है, do check it out, वहाँ पे भी आपको बहुत अच्छे कोर्सेस मिल रहे होंगे। तो होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। तब तक के लिए take care, bye bye, see ya, have a good day.
How it's supposed to feel.